नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त अंकुर एक बार फिर से आप सबी लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आप सबी लोग को मालूम है कि कोरोना वाइरस ने किस तरह पूरे देश और दुनिया को अपनी चपेट में ले रखा है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस चीज की कोई भी दवा नहीं वनी है इससे बचने के लिए सबसे ज़रूरी है कि हम और आप अपने अपने घर में रहें कम लोगों के संपर्क में आएं जितना भी हम लोग अपने लोगों के कम संपर्क में आएंगे लोगों से कम मिलेंगे, अपने घरों से कम बाहर निकलेंगे उतना ही जादा हम सब लोग खुद भी बच सकते हैं और अपने देश और बाकी लोगों को भी बचा सकते हैं हमारे प्रधान मंतरी शरी नरेन मुदी जी ने जिस तरह अपील करी है हम सभी लोगों से कि हम लोग अपने अपने घर में रहें बहुत जरूरी काम हो तो हम लोग बाहर निकलें और उसी के चलते आप लोग देख रहे हैं कि जिस तरीके से स्कूल, कॉलेजेज ये सब कुछ आजकल बंद हो चुका है बच्चे भी घर पे हैं, पेरेंट्स घर पे हैं और बच्चों के सामने एक बहुत बड़ी समस्या है पेरेंट्स के सामने एक बहुत बड़ी समस्या है कि स्कूल बंद हो चुके हैं बच्चों के पास कुछ खास पढ़ने के लिए नहीं कुछ खास करने के लिए नहीं तो क्या किया जाए तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और अपने प्रदान मंतरी जी की बात को मानते हुए बालजी ग्रूप आफ स्कूल्स ने एक निड़ने लिया है और हमनोंने डिसाइड किया है कि 12 वंकी में फर्स टाइम हम सब लोग आप लोगों को ऑनलाइन क्लासिस देंगे हर वो बच्चे जो हमारे स्कूल में पढ़ते हैं उनलों को ऑनलाइन क्लासिस मिलेंगी टीचर्स अपने सब्जेक्ट को ऑनलाइन पढ़ाएंगे जिससे हम लोग अपने देश को भी help कर पाएंगे और बच्चों की education में भी उनलों को आगे बढ़ा पाएंगे बच्चे घर में आप खाली रहेंगे वो टीवी देखेंगे और जो भी उनलों का समय बचेगा उसमें अगर वो चाहें तो अपनी पढ़ाई कर सकते हैं आप लोगो स्कूल मित्रा के तहट जितने भी हमारे notes हैं वो teachers everyday आप लोगों को provide कर देंगे आप लोगों को मिलता जाएगा हैं कि हम सभी लोगों को इस संक्रमर्ण से बचाए जा सके हमारा और आपका हर एक नागरिक के करता है कि हम को उनके साथ कंदे मिला करके चलें कम से कम हम लोगो बाहर निकलें और बच्चें चुकिख घर पर रहेंगे बच्चों को भी पढ़ने के लिए कूछ चाहिए ए उ आप लोगों को मिलते जाएंगे, तो धन्यवाद आप सभी लोगा, हम लोगा इसी तरीके से साथ देने के लिए, और जो भी लोग आप लोगों के संपर्क में हैं, उनसे आप कहें कि वह कम से कम बाहर निकलें, लोगों के संपर्क में कम आएं, जादा से जादा हाथ धुलें, सेनिटाइजर का यूस करें, अपने आपको और अपने देश को बचाएं, क्योंकि ये वक्त हम सब लोगों की जिम्मेदारी का है, ये वक्त हम लोगों के एक साथ आने का है, धन्यवारा